नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, इस दुनिया में अपार धन, ढेर सारा पैसा भला किसे नहीं चाहिए, और धन ही अभी फ़िलहाल की दुनिया में सब कुछ हो गया है, क्योंकि धन के बिना तो कुछ भी संभव ही नहीं है और अभाव में जीना भला किसे पसंद है, किसी को भी नहीं। और हम तमाम तरह के उपाय करते रहते हैं पैसों के लिए, धन आने के लिए, और जितना भी कमाते हैं उसमें बरकत हो इसलिए। अगर फिर भी बहुत मेहनत करने के बाद भी आप पैसे तो कमाते हैं, पैसे आते हैं पर टिकते नहीं हैं, आपके डॉक्टर में दवाई में पैसे ज़्यादा खर्च हो रहे हैं, तो ऐसे में कुछ चीज़ों का अगर आप छोटा सा चीज़ है जिसका आप नियमित रूप से आप पालन करते हैं, एक मंत्र अगर रोज़ सुबह तीन बार जपते हैं तो आपके जीवन में भी धन रहेगा भी, आएगा भी और बरकत भी होगा। तो आइए हम आपको बतलाते हैं कि धन रुकने के लिए, ठहरने के लिए, बरकत होने के लिए, खुद के शरीर को भाग्यवान बनाने के लिए क्या ऐसा करें कि आपका शरीर ही भाग्यवान हो जाए और आप भी धनवानों की लिस्ट में आ जाए। तो दोस्तों, हम बतला दें, आपके हाथ में ही धन की देवी लक्ष्मी, बुद्धि की देवी सरस्वती और भगवान श्री कृष्ण विराजते हैं। जी हाँ दोस्तों, हथेली के सामने वाले पृष्ठ में माँ लक्ष्मी, बीच में सरस्वती और मूल में कृष्ण भगवान रहते हैं। एक मंत्र है, कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। अगर आप अपने हथेली का रोज सुबह सो के उठने के बाद दर्शन करते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हमारे घर में बरकत हो, हम जो करें अच्छा करें, खुशियाँ आती रहे, फिर देखिए आपके जीवन में कैसे पॉजिटिव चीज़ें आनी शुरू हो जाती है और धन आता है। धन्यवाद, फिर मिलेंगे। लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।